देख बिना ब्रेक।
Download Tak app.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडेय। अगर हम अपनी जिंदगी को देखें तो हम चारों तरफ अंकों से, नंबरों से घिरे हुए हैं। हमारे शरीर का नंबर, हमारे वजन का नंबर, हमारी गाड़ी का नंबर, हमारे घर का नंबर, हमारे पासपोर्ट का, वीजा का, मोबाइल का, हर जगह जो चीज काम कर रही है आज के समय में वो अंक है, वो नंबर है। और नंबरों की ये दुनिया अपने आप में बड़ी रहस्यमयी है, बड़ी अनूठी भी है। और इस नंबरों की दुनिया में जिसको बेसिक नंबर मानते हैं उसको मानते हैं एक से लेकर के निन्यानवे तक। ये बेसिक नंबर, बेसिक कंपाउंड माने जाते हैं। इसमें सबसे चमत्कारी और जादुई जो नंबर है वो है 24, यानी कि 24। 24 के नंबर का मामला क्या है और क्यों हम 24 नंबर को, 24 को जादुई कह रहे हैं, आज इस विषय पर बात करेंगे। सबसे पहले यह जानते हैं कि नंबर 24 की, अंक 24 की विशेषताएं क्या हैं, स्पेशलिटीज क्या-क्या हैं। देखिए, अंक ज्योतिष की बात अगर हम करें तो 1 से लेकर 99 तक के जो नंबर हैं वही प्राइमरी नंबर, वही बेसिक नंबर माने जाते हैं। 99 के बाद 100 है, 101 है, इसके परिणाम दूसरे होते हैं, इनको बेसिक नंबर नहीं मानते हैं। अंक ज्योतिष में रहस्य और जादू दो नंबरों के पास मौजूद है। दो ही नंबर हैं जिनके पास रहस्य भी है और जादू भी है। एक नंबर है 13 यानी कि 13 और दूसरा नंबर है 24 यानी कि 24। 13 का जो अंक है, 13 का जो नंबर है, ये कुछ हद तक नकारात्मक है। इसके अंदर कुछ हद तक निगेटिविटी, नकारात्मकता पाई जाती है। जबकि 24 का जो अंक है, 24 का जो नंबर है, ये पूरी तरह से लाभ का और सफलता का अंक है। रहस्य दोनों के पास है, लेकिन 13 के अंदर कुछ निगेटिविटी है, 24 के अंदर बिल्कुल भी निगेटिविटी नहीं है और 24 का जो नंबर है ये पूरी तरह से लाभ और सफलता का अंक माना जाता है। 24 का जो नंबर है ये एक तरह से निगेटिव एनर्जी को सोखता है, निगेटिव एनर्जी को, नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करता है। जहां भी 24 नंबर जाता है वहां से ये निगेटिव एनर्जी को खींच करके अपने पास ले आता है और निगेटिव एनर्जी को दूर कर देता है। बहुत सारे अंकों की गड़बड़ियां, क्योंकि देखिए हर अंक की अपनी एक समस्या है, अपनी एक ताकत भी है और अपनी एक मुश्किल भी है। तो बहुत सारे जो दूसरे अंक होते हैं इनकी गड़बड़ियों को, अगर ये गड़बड़ हैं, जीवन में मुश्किलें दे रहे हैं, तो बहुत सारे अंकों की गड़बड़ियों को इस अंक के प्रयोग से दूर किया जा सकता है।
अगर आप 24 नंबर का प्रयोग करें तो बहुत सारे अंकों की गड़बड़ियों को आप बहुत आसानी से दूर कर पाएंगे। ये जो 24 का नंबर है, ये व्यवसाय के लिए और धन की प्राप्ति के लिए बहुत लाभदायक होता है। इसके इस्तेमाल का तरीका आगे आपको बताऊंगा, लेकिन आपको बता दूं कि अगर 24 का नंबर आप जीवन में प्रयोग करते हैं, 24 के नंबर का इस्तेमाल करते हैं, तो आपके व्यवसाय के लिए और धन की प्राप्ति के लिए ये 24 का नंबर बहुत फायदेमंद साबित होगा। अब ये जानते हैं कि कौन से लोग इस अंक से प्रभावित होते हैं, किन लोगों के ऊपर 24 का नंबर प्रभाव डालता है या किन लोगों के जीवन में 24 का अंक जुड़ा होता है, जो 24 के अंक वाले भाग्यशाली होते हैं। कौन होते हैं? जिन लोगों का जन्म किसी भी महीने की 24 तारीख को हुआ है, उनके ऊपर सबसे ज्यादा 24 नंबर का प्रभाव होता है और वो भाग्यवान भी होते हैं। जिन लोगों की जन्म की तारीख, जन्म का महीना और जन्म के साल का जोड़ टोटल 24 हो, उनके ऊपर भी 24 नंबर का प्रभाव जरूर होता है। जिन लोगों के नाम के नंबर का जोड़, जिन लोगों के नाम के अंकों का जोड़ 24 आता हो, उनके ऊपर भी 24 नंबर का प्रभाव होता है। अगर हम ज्योतिष की बात करें तो 27 नक्षत्र की हम बात करते हैं और उसमें जो 24वां नक्षत्र है वो है शतभिषा। राहु का नक्षत्र है भाई, रहस्यमयी नक्षत्र है। तो शतभिषा 24वें नंबर का नक्षत्र है, कुंभ राशि के अंतर्गत आता है। तो जिन लोगों का जन्म शतभिषा नक्षत्र में हुआ हो, ऐसे लोगों के ऊपर भी 24 नंबर का प्रभाव होता है। जो लोग 24 नंबर के मकान में रहते हों, आपकी बिल्डिंग का, आपके फ्लैट का, आपके मकान का नंबर 24 है, उनके ऊपर भी इस अंक का प्रभाव जरूर होता है। उनके जीवन में भी 24 नंबर प्रभावशाली रूप से दिखाई देता है। अब 24 नंबर भाग्यवान बहुत है, जादुई बहुत है, चमत्कारी बहुत है, लेकिन 24 नंबर वालों को कुछ बातों का ध्यान तो रखना ही चाहिए। 24 नंबर वाले वैसे तो बहुत बुद्धिमान भी होते हैं, चीजों को समझते भी हैं, लेकिन कभी-कभी इमोशनली ऐसी बेवकूफियां करते हैं जिस चक्कर में उनके जीवन का पूरा इक्वेशन, पूरा गणित बदल जाता है, बिगड़ जाता है। तो 24 नंबर वालों को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? सबसे पहले ये नंबर अपने आसपास बहुत सारा आकर्षण पैदा करता है, बहुत सारा अट्रैक्शन पैदा करता है।
और 24 नंबर वाले दिखने में कैसे भी हों, उनकी तरफ लोग अट्रैक्ट होते हैं, उनकी तरफ लोग खिंचते चले आते हैं। उनसे बात करना, उनके साथ बैठना, उनसे सलाह लेना लोगों को अच्छा लगता है। लेकिन 24 नंबर वालों को बता दूं कि आपके पास अगर आकर्षण की ताकत है तो इस आकर्षण शक्ति का दुरुपयोग बिल्कुल मत कीजिएगा कि आप दूसरे को बेवकूफ बना रहे हैं। और ऐसा भी मत होने दीजिए कि लोग आपकी तरफ आ रहे हैं और आपको बेवकूफ बना रहे हैं। ना तो बेवकूफ बनिए, ना ही बेवकूफ बनाइए। हमेशा सात्विक और आध्यात्मिक बने रहें। 24 नंबर बहुत ताकतवर तब होता है जब इसके ऊपर ईश्वर की कृपा होती है, जब इसके ऊपर ईश्वर का हाथ होता है। तो 24 नंबर वालों को हमेशा सात्विक और आध्यात्मिक बने रहना चाहिए, वो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा, उससे इनकी ताकत, इनकी शक्तियां बढ़ेंगी। और 24 नंबर वालों को लोगों की सहायता भी करनी चाहिए, क्योंकि 24 नंबर वालों के पास बहुत सारे लोग आते हैं सहायता मांगने के लिए। तो जितना संभव हो, जितना शक्ति हो, यथाशक्ति दूसरों की सहायता करें तो बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन उसी व्यक्ति की सहायता करें जो इसका पात्र हो, जिसको जरूरत हो, क्योंकि आप कभी-कभी बिना वजह भी लोगों की सहायता करते हैं और लोग आपको बेवकूफ समझ लेते हैं, लोग आपको बेवकूफ बनाना शुरू कर देते हैं। अगर आपका नंबर 24 है तो इस अंक के लोगों को एक पन्ना या एक पीला पुखराज, दोनों में से एक रत्न जो आपकी बुद्धि को सही दिशा में ले चल सके, इस अंक वालों को एक पन्ना या एक पीला पुखराज जरूर पहनना चाहिए। उससे फायदा इस नंबर वालों को जरूर होता है, उनकी बुद्धि सही रास्ते पर चलती है, किसी गलत चक्कर में नहीं पड़ते हैं। अब 24 नंबर का फायदा उठाना है, 24 नंबर वालों को भी उठाना है और 24 नंबर को जिन लोगों को यूज करना है जीवन में कि 24 नंबर का इस्तेमाल करके हम फायदा उठाएं, तो उसका फायदा आखिर कैसे उठाएंगे, क्या करेंगे? देखिए, इस अंक को चौकोर कागज पर लिख करके अपने पास रखना चाहिए। खास तौर से अंक ज्योतिष के दो नंबर ऐसे हैं, एक है 4 का नंबर और एक है 8 का नंबर, जिनके जीवन में दुर्भाग्य आता जाता रहता है, जीवन में उतार चढ़ाव बना रहता है। तो अगर आपका नंबर 4 है या अगर आपका नंबर 8 है तो एक सफेद कागज पर छोटा सा लाल रंग से या गुलाबी रंग से 24 लिख करके अपने पास रखिए, अपने पर्स में हमेशा बनाए रखिए। ऐसा करने से धन की समस्या से और जिंदगी के उतार चढ़ाव से आप निश्चित रूप से बचे रहेंगे, धन की मुश्किल परेशान नहीं करेगी और अप्स एंड डाउन से सुरक्षित आप बने रहेंगे।
इस अंक को व्यवसाय के स्थान पर लिख करके अपने पीछे लगाएं। जैसे मान लिया आप इस कुर्सी पर बैठे हैं, आप यहां बैठ करके अपना बिजनेस चलाते हैं, तो अपने पीछे की ठीक पीछे की दीवार पर एक सफेद कागज पर छोटा सा लाल रंग से या गुलाबी रंग से लिख करके 24 का नंबर लगा दें। इससे आपके दुकान की जो अर्निंग है, दुकान की जो आय है वो बढ़ेगी, व्यवसाय के उतार चढ़ाव से बचेंगे और व्यवसाय के हानि से, व्यवसाय के नुकसान से आपकी रक्षा होगी। जिन लोगों का नंबर 4 है, 6 है या 8 है, ऐसे लोगों को इस नंबर को लिख करके अपने पास जरूर रखना चाहिए। खास तौर से 8 अंक वालों को मैं कहूंगा कि जीवन में 24 नंबर का इस्तेमाल, 6 नंबर का इस्तेमाल जितना ज्यादा से ज्यादा आप करेंगे उतना ही ज्यादा आपके लिए बढ़िया होगा। अगर ऐसा करते हैं तो इससे जीवन की समस्याएं कम होती चली जाएंगी। इस अंक का प्रयोग धन और व्यवसाय के मामले में जितना ज्यादा किया जाए फायदे उतने ही ज्यादा होंगे। जैसे आपको कोई बड़ी बिजनेस की डील करनी है, 24 तारीख को करिए। आपको किसी मकान में रहना है, 24 नंबर के मकान में जाइए। आपको गाड़ी का नंबर लेना है, 24 नंबर लीजिए। आप कहीं पर साइन कर रहे हैं, नंबर लिख रहे हैं, तो चाहे छोटा सा उसके नीचे 24 नंबर लिख दीजिए। यानी 24 नंबर का जितना इस्तेमाल किया जाए व्यवसाय के मामले में, लिखा पढ़ी में, पैसे रुपए के मामले में फायदा उतना ही ज्यादा होता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि 24 नंबर का लॉकेट बनवा के गले में डाल दीजिए, ये सब मत करिए। 24 नंबर एक व्हाइट पेपर पर लाल रंग से या गुलाबी रंग से लिख लीजिए शुक्रवार के दिन, और इसको बिना मोड़े हुए अपने बटुए में रख लीजिए। हर महीने इस नंबर को बदलते रहिएगा और पुराने नंबर को फाड़ करके फेंक दीजिएगा, बिना फाड़े मत फेंकिएगा, क्योंकि आपके द्वारा इस्तेमाल किया गया 24 नंबर अगर कोई और इस्तेमाल कर ले तो आपको मुश्किल में डाल सकता है। इसलिए पुराने वाले कागज को अच्छी तरह से फाड़ के फेंकिए, फिर नया कागज बना करके अपने पर्स में रख लीजिए। तो 24 का नंबर एक बड़ा जादुई नंबर है और 24 नंबर वालों के साथ अगर आप जुड़े जीवन में तो आप देखेंगे कि आपके सफलता का क्वांटम, आपके सफलता की संभावनाएं लगातार बढ़ती चली जाएंगी।
देख बिना ब्रेक।
Download Tak app.